घर में पेड़ पौधे लगाना तो हम सभी को बहुत ही पसंद है, लेकिन क्या आप जानते हैं एक ऐसा पौधा होता है जिसे घर में लगाने से धन की वर्षा होती है? तो आइए जानते हैं एक ऐसे ही पौधे के बारे में जिसका नाम है kuber plant. जी हाँ, kuber plant को क्रसुला या फिर jade plant के नाम से भी जाना जाता है। वास्तु के मुताबिक पौधों की स्थिति किसी जगह के ऊर्जा प्रवाह पर असर डालती है। jade plant को घर में रखने से खूबसूरती बढ़ती है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ता है। इससे घर के लोगों पर सकारात्मक असर पड़ता है और पैसों की तंगी से छुटकारा मिलता है। साथ ही बच्चों का पढ़ाई में भी ज्यादा मन लगता है। jade plant को money tree, flower tree, friendship tree या फिर गुड लक ट्री के नाम से भी जाना जाता है। यह सदाबहार पौधा है जिसकी डालियां मोटी और पत्तियां चिकनी, गोल और थोड़ी चमकदार होती हैं। घर में आप सही दिशा में jade plant का गमला रखते हैं तो शुभ होता है। इस पौधे को घर के प्रवेश द्वार पर रखने से सौभाग्य में बढ़ोतरी होती है। फेंगशुई के अनुसार भी jade plant बेहद ही लकी पौधा माना गया है। इसे प्रवेश द्वार पर रखने से धन और सौभाग्य की प्राप्ति होती है, जिससे उच्च उत्साहित और स्वास्थ्य ऊर्जा प्राप्त होती है। फेंगशुई के अनुसार jade plant को घर के अंदर विशेष रूप से लिविंग रूम में दक्षिण पूर्व दिशा में रखने से भी भाग्य और धन की प्राप्ति होती है। चाहे खिड़की, डेस्क या छोटी जगहों पर रखा जाए, इसका छोटा आकार इसे दुनिया भर में इंडोर खेती के लिए एक आदर्श विकल्प बनाता है। वास्तुशास्त्र में मिनी jade plant को अपने आसपास के वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा और समृद्धि लाने वाला माना जाता है, जिससे यह घरों और कार्यस्थलों के लिए एक शुभ वस्तु बन जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार jade plant के पौधे को लगाने से स्वास्थ्य, कैरियर पर अच्छा असर पड़ता है। इसके साथ ही आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। अगर आप घर में jade plant लगा रहे हैं तो कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। तो jade plant को धन का प्रतीक माना जाता है, इसलिए इसे कभी भी गंदगी या फिर अंधेरी जगह पर नहीं रखना चाहिए। इसे कभी भी बाथरूम या फिर बेडरूम में भी नहीं रखना चाहिए। आइए अब कुछ विशेष दिशाओं की बात करते हैं जहां पर हम जहां पर हम jade plant को लगा सकते हैं। तो दक्षिण पूर्व दिशा की बात करते हैं तो घर के दक्षिण पूर्व दिशा में jade plant लगाना, ऐसा करने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। इसके साथ ही पैसों की तंगी से छुटकारा मिल जाता है। पूर्व दिशा की बात करते हैं तो वास्तु के हिसाब से अगर आप jade plant को पूर्व दिशा में रखते हैं तो ये परिवार को खुशहाली देता है, साथ ही दीर्घायु बनाता है। इसके साथ ही मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य को अच्छा रखता है। अब बात करते हैं पश्चिम दिशा की, तो इस दिशा में jade plant लगाने से प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। छात्र अपनी स्टडी रूम में पश्चिम दिशा में इस पौधे को लगा सकते हैं, इससे एकाग्रता बढ़ती है। इसके साथ ही ऑफिस में इस दिशा में jade plant लगाने से उन्नति होती है, क्योंकि वास्तु के अनुसार अगर देखा जाए तो सही दिशा में jade plant लगाने से सुख समृद्धि, धन संपदा की प्राप्ति होती है। और अब बात करते हैं jade plant की केयर की। तो इसकी मिट्टी में हल्की सी नमी हमेशा रहनी चाहिए। बहुत ओवर वाटरिंग इसमें नहीं करना चाहिए। अधिक अगर आप इसमें पानी देते हैं तो इसकी जो डंडी है वो गलने लग, लग जाएँगी, जिससे कि ये पौधा धीरे धीरे खराब होने लगता है। इसलिए आप इसमें कम पानी दें, सिर्फ़ इसकी मिट्टी में नमी बनाए रखें। तो यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका प्लांट बहुत सालों तक बहुत ही अच्छी कंडीशन में बना रहेगा। अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो ये प्लांट धीरे धीरे कुछ ही दिनों में खराब होने लगता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आप इसे अंधेरे में बिल्कुल ना रखें। ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहाँ पर सूरज की रोशनी आए। और अगर आपके घर में सूरज की किरण नहीं आ पा रही है, जहाँ पर आप ये पौधा रखते हैं तो आप इसे घर के बाहर ले जाकर कुछ समय समय पर इसे धूप दिखाते रहिए। मुख्य द्वार के अलावा आप jade plant को अपने हॉल या फिर ड्राइंग रूम की दक्षिण पूर्व दिशा के अंदर भी रख सकते हैं। jade plant एक इंडोर प्लांट भी माना गया है, इसलिए इसे घर के भीतर इन स्थानों पर रखना बेहतर माना जाता है। बहुत बार कई लोगों के इस पौधे को लेकर मेरे पास कई प्रश्न होते हैं कि इस पौधे को लगाने का सबसे अच्छा माह कौन सा होता है। तो इस पौधे को आप किसी भी माह में लगा सकते हैं, ऐसा कोई विशेष समय या फिर माह नहीं कहा जा सकता जिसमें आप jade plant लगाएँ। आप किसी भी माह में इसको लगाएँ, बस इसकी केयर करना बेहद ही ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप इसे ठंडों में लगाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, कम केयर में भी ये पौधा बहुत अच्छा ग्रो करता है, क्योंकि इसमें ठंडों में हमें कम पानी देना पड़ता है और जो इसकी मिट्टी में नमी है वो हमेशा बनी रहती है। थोड़ा सा अगर हम बात करें गर्मियों की तो इसकी मिट्टी थोड़ा जल्दी सूखने लगती है, तो हल्का सा पानी का हमें ध्यान रखना पड़ता है। और फिर हम बात करते हैं बारिश के माह की, तो बारिश में बहुत ज़्यादा पानी इस पौधे में नहीं आना चाहिए, बस हल्की हल्की इसकी मिट्टी गीली रहनी चाहिए, इससे ज़्यादा हमें इसमें पानी नहीं देना चाहिए। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि इस पौधे को अगर आप अच्छे से केयर करके रखना चाहते हैं तो सिर्फ आप इसके पानी का और धूप का ध्यान रखें।
तो ये थी jade plant के बारे में कुछ जानकारी। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएँ। पसंद आई है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इसी तरीके से अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करती रहूँ, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, सही जानकारी आप तक पहुँचानी होती है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and bye bye.